कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। गाइज आज के दिन की छठी वीडियो यहाँ पे मैं बना रहा हूँ, जो कि European T10 cricket league का मुकाबला खेला जाएगा JIB vs DRX के बीच में, मतलब कि जीना बार्सिया वर्सेस ड्यूरेक्स के बीच में आप लोगों को ये मुकाबला देखने को मिल जाएगा, जो कि रात 12 बजे अपने भारत टाइम अनुसार होगा। वैसे तो देखो आज देखो इक्कीस सॉरी बीस मार्च है, ये मुकाबला आप लोगों को 21 मार्च को देखने को मिलेगा, लेकिन ज़्यादा वैसे भी टाइम है नहीं, ढाई घंटे में मैच स्टार्ट होने वाला है। आप लोगों के लिए कंटिन्यूसली वीडियो चैनल पे बनती है, तो सिंपल से एक काम आप लोगों को कर लेना है, वीडियो का लाइक करना है जिस वीडियो को आप देख रहे हो, और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लेना। देख सकते हो यहाँ पे continuously E E C S Spain T ten भी हम लोगों ने कवर किया था, यूरोपियन टी टेन भी हम लोग कवर कर रहे हैं। टेन के सब्सक्राइबर होने वाला है, जल्दी से आप करवा सकते हो। यहाँ पे आपका एक सब्सक्राइब काफ़ी मैटर करता है मेरे लिए। बाकी आफ्टर टॉस की जो भी टीम है वो आप लोगों को telegram के चैनल पे मालूम चलेगा, जिसका कि लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मैंने दिया हुआ है। किसी रीज़न से लिंक वर्क ना करे तो सिंपली से Cric2580 आप चाहो तो लिख करके सर्च करके भी आ सकते हो। आना तो चार नवंबर का पिंड मैसेज होगा, एक बार ज़रूर चेक कर लेना। बिल्कुल फ्री टीम आफ्टर टॉस आपको प्रोवाइड कराई जाती है, तो देख कर समझ के सही जगह पे ही आना। चलिए वीडियो को हम लोग फाइनली स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले रिसेंट फॉर्म पर नजर डालते हैं तो दोनों टीम ने पिछले पाँच में से और तीन मैच को वोन किया है, दो दो मैच हार के आ रही है, ठीक है। एच ग्रुप की जितनी भी टीम है सारी मजबूत टीम है। मैंने आप लोगों को दोपहर वाले मैच में भी बताया है। खेला कहाँ पे जाएगा मैच, तो सुबह से शाम तक एक ही ग्राउंड एक ही वेन्यू पे मुकाबला खेला जाता है, जो कि कार्टमा स्पेन का ग्राउंड रहने वाला है। ये मान लो ग्राउंड हो गया, ये पिच हो गया, पिच के ऊपर मैट बिछी हुई होती है ग्रीन कलर की, इस चीज़ का ध्यान देना। अब यहाँ पे जो स्कोर बनता है ना, जनरली 120 130 स्कोर बनता है। मैं आप लोगों से कहा ना दोपहर में कि इतना मैंने ये टी टेन कवर किया है और मेरे यूज़र इतना टी टेन मैच को देख रहे हैं कि वो खुद भी अब दूसरों को समझा सकते हैं कि ग्राउंड पिच रिपोर्ट क्या कुछ होने वाला है। मतलब हर बॉल में दो से अधिक रन बनने वाला है। बैटिंग पैराडाइज विकेट आप लोग मान के चल सकते हो। बारह की एवरेज से यहाँ पे रन बनते हैं पर ओवर, उससे ज़्यादा हो सकता है, कम होने के चांसेस काफ़ी कम होते हैं, ठीक है। बैटिंग फ्रेंडली विकेट है, पेसर्स एडवांटेज उठाएंगे। बारिश के चांस सुबह से दिखाते हैं, लेकिन बारिश किसी मैच में होती नहीं है। एक सौ बीस औसतन स्कोर मान के चल सकते हो। दस विकेट टोटल गिरे हैं पिछले पाँच मैचों में। पेसर्स को आठ विकेट, स्पिनर्स ने दो विकेट निकाले हैं। टॉप पिक्स की बात की जाए तो JIB की तरफ से बी खान है, आर अहमद है, एच अली है, ठीक है। drx के तरफ से एम निसार बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, एच सलीमदार है, के अहमद जाई हैं। उसके बाद इन लोगों का बैटिंग क्रम कहाँ पे रहता है आप लोग चाहो तो यहाँ से देख सकते हो। बाकी ज़्यादा कुछ टी टेन के मैचेस में बताने के लिए होता नहीं है, जो इंपॉर्टेंट चीज़ है मैंने आप लोगों को बता दी। बाकी जब हम लोग टीम सेलेक्ट किया जाएगा तो मैं आप लोगों को और भी अच्छे से समझा दूंगा। बहुत सारे लोग आप लोगों को रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड, स्टैट्स पे स्टैट्स देते हैं, लेकिन टी टेन के मैच में ना, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, नाइन्टी परसेंट तो ये लक वाला ही गेम होता है, बाकी टेन परसेंट कहीं ना कहीं से आप मान के चल सकते हो कि वो सब रिकॉर्ड काम आ सकता है, अदरवाइज वो रिकॉर्ड यहाँ पे काम नहीं करता है, ठीक है। कुछ कॉमन खिलाड़ी होते हैं जो कि हम लोगों को सेलेक्ट करने होते हैं, 95 परसेंट कॉमन खिलाड़ी आप लोगों को हर मैच में परफॉर्मेंस करते हैं, बाकी जो पाँच परसेंट खिलाड़ी होते हैं वो कभी एक आध मैच में भूले भटके परफॉर्मेंस कर देते हैं, जो कि मैं आप लोगों को बताता भी हूँ हर वीडियो में, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले बात करते हैं विकेट कीपर ऑप्शन से। देखोगे तो तीन विकल्प देखने को मिल रहा है, लेकिन पिछले मैच में एच अहमद नहीं खेले थे, एन अहमद, ए जहीर खेले थे, ठीक है। अगर जो खेले तो उनमें बैटिंग क्रम की बात की जाए तो जहीर का बैटिंग क्रम काफ़ी नीचे है, तो इनको ड्रॉप करके एन अहमद को आप अपने टीम में ट्राई कर लो। एच अहमद खेलेंगे तो इनका बैटिंग क्रम अच्छा है, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा एच अहमद खेलेंगे तो ये आप लोगों को तनवीर की जगह पे बैटिंग करते हुए दिख सकते हैं। फिलहाल खेले नहीं थे तो मैं इनको ड्रॉप करके एन अहमद को अपनी टीम में ट्राई करूंगा। बात करते हैं दोस्त बैटिंग सेक्शन से, तो एम निसार बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, जितनी इनकी का मतलब काबिलियत का अंदाज़ा लगाना चाहिए, इनका पॉइंट सब कुछ बयां कर रहा है। कैप्टेंसी मटेरियल खिलाड़ी आप अपने टीम में ज़रूर लेकर चलिएगा। एस नवाज़ की बात करते हैं और इनका फॉर्म देखिएगा, 10 मैच में औसतन संतावन पॉइंट, यहाँ पे आप देख सकते हो लगभग दो विकेट का पॉइंट आप लोगों को पर मैच निकाल के दे देते हैं। 10 में से 7 मैच में ड्रीम टीम में ये भी शामिल होते हैं। इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, आप इनका रिसेंट फॉर्म देखोगे, अच्छा खासा रिसेंट फॉर्म है, इनको भी टीम में लेके चलूंगा मैं। एच नियाज की बात करते हैं, 10 मैच में औसतन चौवन पॉइंट, हर 10 में से 6 मैच में ड्रीम टीम में शामिल होते हैं। चौवन फीसदी पॉइंट ये देते हैं, ये भी लगभग दो विकेट के बराबर आपको पॉइंट अवेलेबल दे सकते हैं। पिछले 3-4 मैच इनके बहुत गजब के गए हैं, तो आप अपने टीम में इनको लेके चलना। अब जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ, drx के तरफ से ए नबी इनके टीम के कैप्टन है, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी। पिछले मैच में बैटिंग से भी इन्होंने परफॉर्मेंस किया, मैंने कहा था ना मैं इनको बैटिंग के लिए ले रहा हूँ। देखो तिरसठ रनों का परफॉर्मेंस किया है, और जो मेरी कंटिन्यूसली टी टेन की वीडियो देख रहे होंगे, मैं हमेशा ये नबी पे टारगेट कर रहा था, ठीक है। अब ये खिलाड़ी बहुत सारे लोग ले जाएंगे, पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर सकते हैं। अभी भी देखो वैसे बहुत कम लोग ले जा रहे हैं, तो अगेन आप लोगों को क्या करना है, ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन बना देना है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि देखो बैटिंग क्रम इनका ओपन है, प्लस ये आप लोगों को कभी भी बॉलिंग करते हुए दिख सकते हैं, because ये अपने टीम के कैप्टन है, तो इनको किसी से कुछ पूछने की ज़रूरत है नहीं बैटिंग के लिए और बॉलिंग के लिए। जे वास, इनको भी ग्रैंड लीग में आप ट्राई करना, और परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है, लेकिन देखो पिछले मैच में बॉलिंग किए हैं और ए नबी के तरह कभी भी ये भी साठ सत्तर कर सकते हैं। इनका बैटिंग क्रम पाँच नंबर है, कभी कदार तो ये ओपन या वन डाउन भी खेलने आ जाते हैं। फिलहाल मैं इनको ड्रॉप करके चलूँगा। तनवीर देखो पिछले मैच में खेले थे और वन डाउन, यहाँ पे देखोगे चौवालीस का स्कोर किए थे वन डाउन खेलते हुए, इन्हीं के जगह पे खेले थे जो विकेट कीपर एच अहमद है, ठीक है, JIB के तरफ से। और तनवीर कहाँ है, हाँ, लेकिन फिलहाल आप चाहो तो ले सकते हो क्योंकि बैटिंग क्रम इनका अच्छा है और बैटिंग विकेट रहने वाला है। फिलहाल मैं इनको पेंडिंग में रख रहा हूँ, देखा जाएगा। फिलहाल मेरी टीम में ये जगह नहीं बना पा रहे हैं। नबी को मैं लेके चल रहा हूँ अगेन अपने टीम में। बहुत सारे लोग इनको ड्रॉप करने वाले हैं, लेकिन मैं अपनी टीम में लेके चलूँगा। हो सकता है क्या मालूम लय में आ गए होंगे, अगर लय पकड़ लेंगे तो इंपॉर्टेंट है, because batting wicket है तो इंपॉर्टेंट लग रहे हैं। ऑलराउंडर सेक्शन से M Mohammad Rizwan must pick वाले खिलाड़ी। पिछले मैच में वैसे देखिएगा ये फ्लॉप हो गए थे, यहाँ पे कुछ खासा कर नहीं पाए थे, लेकिन उससे पहले कंटिन्यूसली इन्होंने परफॉर्मेंस दिया हुआ है। इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, कैप्टेंसी मटेरियल वाले खिलाड़ी हैं, लेके चलिएगा आप अपने स्मॉल लीग ग्रैंड लीग की टीम में। देखो ग्रैंड लीग में भी ना सेफ ही खिलाड़ी लेके चला करो, नौ खिलाड़ी तो सेफ लेकर चला करो, एक दो खिलाड़ी आप चेंज कर लिया करो, जो कि मैं telegram पे भी बता देता हूँ कौन से खिलाड़ी किसके जगह पे लेना रहता है। सलीम दार ये भी इंपॉर्टेंट है, तीन ही मैच में बयासी औसतन पॉइंट दिए हैं, अभी तक ऐसा कोई मैच नहीं हुआ जहां पे ये ड्रीम टीम में शामिल ना हो। कैप्टनसी वाले खिलाड़ी आप इनको कैप्टन तक बना के चल सकते हो अपने टीम का। बी खान की बात करते हैं, दस मैच में औसतन छियालीस पॉइंट इन्होंने दिया है, दस में से छः मैच में ड्रीम टीम में शामिल रहते हैं, रह रह के परफॉर्मेंस देते हैं, बहुत बड़ा वाला परफॉर्मेंस कम ही देते हैं, लेकिन फिर भी आप लोगों को पैंतीस चालीस पॉइंट का ये परफॉर्मेंस दे सकते हैं। अगर बी खान की दोस्त बैटिंग क्रम की बात की जाए तो ये आप लोगों को वैसे तो देखो काफ़ी नीचे शो हो रहे हैं, लेकिन इतना नीचे ये खेलते नहीं हैं। फिलहाल मैं इनसे एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ दो विकेट कम से कम, क्योंकि दो ओवर की बॉलिंग करने वाले हैं, तो इस वजह से मैं टीम में लेके चल रहा हूँ। डब्ल्यू अहमद की बात करते हैं, सात मैच में औसतन संतावन पॉइंट, लगभग दो विकेट के बराबर पॉइंट देते हैं। अब देखो पिछले तीन मैच से ये खेले नहीं हैं, लेकिन पिछला मैच ये खेल रहे हैं। अभी इन्हीं की टीम का मैच लाइव चल रहा है, एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, तो फिलहाल इंपॉर्टेंट है, मैं अपने टीम में लेना चाहूँगा। एस हुसैन की बात करते हैं, जो कि पिछले मैच में खेले थे, दस मैच में मात्र उन्नीस ही पॉइंट दे पाए हैं, दस में से तीन ही मैच में ड्रीम टीम में शामिल हो पाते हैं, तो इनको ड्रॉप ही कर देना। और कोई मान लो ऐसा कोई मैच हुआ ना जिसमें दो विकेट निकाल लिए, तो उस मैच के लिए आप अपनी टीम में बतौर खिलाड़ी इनको ट्राई करके चल सकते हो और एज अ डिफरेंशियल काम आ सकते हैं। बाकी और कोई यहाँ से सेफ में है नहीं। तो बॉलिंग सेक्शन से अहमद जाई मस्ट पिक वाले खिलाड़ी, भाटी मस्ट पिक वाले खिलाड़ी, दोनों के बारे में ज़्यादा बताऊंगा नहीं, दोनों इंपॉर्टेंट है। दो दो विकेट आप दोनों से एक्सपेक्ट करके चल सकते हो, दो विकेट वाले दोनों खिलाड़ी हैं। भाटी को आप चाहो तो अपनी टीम का वाइस कैप्टन भी बना के चल सकते हो। बॉलर्स में रोटेशन करना है, ये चार बॉलर्स है ना, आर अहमद हो गए, एच अली हो गए, इमरान हो गए, अब्दुल हो गए, ये आप लोगों को ग्रैंड लीग में बहुत अच्छी रैंक दिलवा सकते हैं। और यहाँ से तनवीर को आप लोग ग्रैंड लीग में ट्राई करना। तो ये कुछ पाँच छः खिलाड़ी हैं जिनको कि आप लोग सेफ स्मॉल लीग की टीम जो है ना, ये सेफ स्मॉल लीग की टीम में एक दो खिलाड़ी कभी नवाज़ को ड्रॉप कर देना, कभी यहाँ से बी खान को ड्रॉप कर देना, कभी यहाँ पे तनवीर को टीम में ले लेना, कभी इमरान को टीम में ले लेना, इस प्रकार चेंज आपको करते रहना है। यहाँ तक कि आप चाहो तो कैप्टन वाइस कैप्टन भी सेफ बना सकते हो। फिलहाल देखो, और सलीम दार की बैटिंग क्रम कहाँ है, चार नंबर पे खेलेंगे, रिजवान भी चार नंबर पे खेलेंगे। सलीम दार को ही कैप्टन बना के रिजवान को मैं वाइस कैप्टन कर रहा हूँ, आप चाहो तो रिवर्स कर सकते हो। ग्रैंड लीग में भी आप सेम कॉन्सेप्ट लगा सकते हो, ठीक है। ग्रैंड लीग में भी ज़्यादा उल्टा सीधा चेंज करने का कोई आवश्यकता होता नहीं है। तो देख लीजिए, कैप्टन सलीम दार है, वाइस कैप्टन मोहम्मद रिजवान है। बाकी आफ्टर टॉस की जो भी अपडेट आएगी telegram पे आप लोगों को दे दिया जाएगा। डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में लिंक है, लिंक वर्क ना करे तो Cric2580 लिख करके सर्च करके आ सकते हो। Choice 11 एप्लीकेशन का लिंक होगा आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दिख जाएगा, आप लोग इस एप्लीकेशन पे खेल सकते हो। गजब की एप्लीकेशन है, बहुत अच्छी एप्लीकेशन है। यहाँ पे पूरा आईपीएल हम लोग खेला जाएगा, लीडर बोर्ड भी ऐड हो चुकी है। और इंस्टा का लिंक होगा, Facebook का लिंक होगा, आप चाहो तो सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हो। कुछ पूछना चाहो तो आप मुझसे पूछ भी सकते हो, बात भी कर सकते हो। बाकी मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।